हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और हम आज शुरू करें हमारी अगली क्लास, जिसका पहला क्वेश्चन है, राजस्थान के निम्न जिलों को बढ़ते हुए अक्षांशीय क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो अक्षांशीय क्रम मैंने आपको कल बताया था कि जो आड़ी रेखाएं होती है वो अक्षांश होती है। तो अक्षांश है वो दक्षिण से उत्तर की तरफ चलने पर क्या करती है, बढ़ते हैं। तो अक्षांशीय क्रम में दर्शाना है। तो सबसे पहले जो अक्षांश में आएगा वो कौन सा जिला होगा, पहले ऑप्शन देख लेते हैं। पहला है नागौर, टोंक, जालोर, सीकर। फिर दूसरा है जालोर, टोंक, नागौर और सीकर। चौथा है जालोर, नागौर, टोंक, सीकर। और चौथा है जालोर, सीकर, टोंक और नागौर। इसमें हमारा सही कौन है, कौन सा होगा, दक्षिण से उत्तर की तरफ चलते हैं तो पहले सीमा किसकी आएगी, जालोर की, उसके बाद टोंक की, और उसके बाद नागौर और उसके बाद सीकर। तो पहला जालोर, दूसरा टोंक, तीसरा नागौर और चौथा सीकर। हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, दूसरा सही हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, लोकप्रिय मान्यता वैदिक स्तुतियों में ब्रह्मवर्त की भूमि के रूप में संदर्भित क्षेत्र के एक हिस्से को वर्तमान में राजस्थान के खालिस्तान भाग से जोड़ती है। तो कौन से भाग से जोड़ती है? जो ब्रह्मवर्त ये सभ्यता है जो मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा से भी विकसित सभ्यता थी, जो वैदिक ग्रंथों में वर्णित ध्वस्तवती और सरस्वती नदी के बीच पुष्कर तक फैली हुई थी। तो जो राजस्थान के कौन से भाग में आती थी, उत्तरी भाग में आती थी। इसमें ऑप्शन कौन कौन से हैं, उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी और पश्चिमी। तो इसमें राजस्थान कौन सा भाग आएगा, उत्तरी भाग आएगा। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा सही। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है वो बताना है। इसमें पहला कौन सा है, मेवात, अलवर और भरतपुर। पहला तो है वो क्षेत्र दे रखा है और दूसरे दे रखे हैं जिले। तो मेवात कौन से क्षेत्र को कहा जाता है, अलवर भरतपुर के क्षेत्र को ही कहा जाता था। वागड़ ये कौन से क्षेत्र को कहा जाता था, डूंगरपुर और बांसवाड़ा के क्षेत्र को कहा जाता था। तो ये भी सही है। तीसरा है भोमट, भोमट प्रतापगढ़ और चित्तौड़गढ़। तो ये ऑप्शन होगा हमारा गलत, क्योंकि भोमट है वो डूंगरपुर उदयपुर का जो पहाड़ी एरिया है उसे और दक्षिण सिरोही का पूर्वी भाग को भोमट कहते थे। और हाड़ौती, कोटा, बूंदी, झालावाड़ के क्षेत्र को कहते हैं, ये भी सही है। तो इसमें तीसरा ऑप्शन हमारा हो जाएगा सही, क्योंकि सुमेलित सही नहीं है ये। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था, मैंने कल भी बताया था, ये किसने किया था, कर्नल जेम्स टोड ने किया था। तो इसमें पहला ऑप्शन है George Thomson, colonel James Tod, G H Ojha और एस स्मिथ है। तो कर्नल टोड हो जाएगा इसमें सही आंसर। कर्नल टोड ने उन्नीसवीं सदी में अपनी पुस्तक लिखी थी, कौन सी, the annals and antiquities of Rajasthan. उसमें राजस्थान को रायथान कहा है, जिसमें राजाओं के निवास स्थान को क्या कहते थे? रायथान कहते थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों के अधीन राजस्थान का पुराना नाम था। ये हमने क्वेश्चन परसों किया था शायद। तो अंग्रेजों के अधीन राजस्थान का पुराना नाम क्या था? राणावर, मेघमल्हार, जयपुर और राजपुताना। तो क्या था? राजपुताना था। तो ये 1800 ईस्वी में किसने दिया? जॉर्ज थॉमस ने दिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस क्षेत्र में जयपुर शहर स्थित है? मेवाड़, मारवाड़, ढूंढाड़ या हड़ौती। तो कौन से क्षेत्र में है? ढूंढाड़ क्षेत्र में आता है। तो मेवाड़ क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं? उदयपुर आता है, उदयपुर, राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़, ये जिले मेवाड़ क्षेत्र में आते हैं। मारवाड़ क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं? मारवाड़ क्षेत्र में जोधपुर आता है सबसे पहले, उसके बाद नागौर, पाली, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर क्षेत्र आते हैं। और ढूंढाड़ क्षेत्र में जयपुर, दौसा, टोंक और अजमेर का भाग आता है। उसके बाद हड़ौती का मैंने बताया ही था, कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़ आता है। इसी तरह जो शेखावाटी क्षेत्र है, शेखावाटी में चूरू, सीकर और झुंझुनू क्षेत्र आते हैं। मेवात में अलवर, भरतपुर आते ही हैं, ये भी हमने किया था। वागड़ है उसमें डूंगरपुर और बांसवाड़ा आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the annals and antiquities of Rajasthan नामक पुस्तक किसने लिखी थी? ये हमने अभी किया था। किसने लिखी थी? कर्नल जेम्स टोड ने लिखी थी। इसमें कौन सा है? Vincent Smith, James Tod, colonel G B Malson और फिलिप मेसन। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? James Tod. कब लिखी थी? उन्नीसवीं सदी में। उन्नीसवीं सदी में the annals and antiquities of Rajasthan colonel James Tod ने लिखी थी। और इसका दूसरा नाम क्या है? The central and western state, the central and western Rajput state. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लगभग कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर राजस्थान फैला हुआ है? अठारह पॉइंट तीन प्रतिशत, दस पॉइंट चार प्रतिशत, बाईस पॉइंट पाँच प्रतिशत और सोलह पॉइंट चार प्रतिशत। सही कौन सा होगा? दस पॉइंट चार प्रतिशत। राजस्थान कुल क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर, जो कुल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है? दस पॉइंट चार प्रतिशत है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला कथन है कि राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय धौलपुर के सिलाना गांव में होता है, जिसका कारण क्या है? धौलपुर राजस्थान के सबसे पूर्व में स्थित है। कथन सही है और कारण भी सही है। अगला ऑप्शन है कथन सही है लेकिन कारण गलत है। अगला है कथन गलत है लेकिन कारण सही है। और चौथा है कथन और कारण दोनों गलत है। तो इसमें कौन सा होगा कि राजस्थान का सबसे पहले सूर्योदय कहाँ होता है? धौलपुर के सिलाना गांव में होता है। तो ये ऑप्शन सही है हमारा। और धौलपुर राजस्थान के सबसे पूर्व में स्थित है, इसी कारण धौलपुर में सबसे पहले सूर्योदय होता है। तो ये भी सही है, क्योंकि सबसे पूर्व में सिलाना गांव है और सबसे पश्चिम में सम तहसील का कटरा गांव है। तो सबसे बाद में सूर्योदय सम तहसील के कटरा गांव में होता है और सबसे पहले सिलाना गांव में होता है। और सूर्यास्त भी सबसे पहले सिलाना गांव में ही होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा के संबंध में सही कथन है। तो कौन से कौन से कथन सही है? कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है, सही है। कर्क रेखा राजस्थान भारत के गुजरात, राजस्थान, तीसरा छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम राज्य से होकर गुजरती है। तो ये आठ राज्यों से गुजरती है, ये सही है। दूसरा है कर्क रेखा डूंगरपुर के चीखली गांव के नज़दीक से गुजरती है, ये भी सही है। कर्क रेखा राजस्थान के दो जिलों से होकर गुजरती है, जिसमें बांसवाड़ा आता है और डूंगरपुर का चीखली गांव के नज़दीक से होकर गुजरती है। और तीसरा है बांसवाड़ा शहर कर्क रेखा के सर्वाधिक नज़दीक शहर है, तो ये भी सही है। तो देखते हैं ऑप्शन, केवल ए सही है, केवल ए और ब सही है, ए ब और स सही है, केवल ब और स सही है। तो तीसरा ऑप्शन हो जाएगा सही, क्योंकि तीनों सही हैं। आज की क्लास में इतना ही, बाकी की क्लास हम कल करेंगे और आगे के क्वेश्चंस देखेंगे। धन्यवाद।